नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मुबाइल न्यूस चानल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामे का भुलेटिन की शुरुबात करते हैं आज की हेडलाइन से दिल्ली में रन फोर रियो को पिया मोदी ने दिखाई हारी जंडी बोले ओलम्पिक पहुचे 119 खिलाड़ों के लिए करेद हुआ दो हजार बीस ओलम्पिक में भारत के दोसों से ज्यादा खिलाड़ी भेजने का ले संकल आसाई छुनुता वाले बयान को लेकर आमिर खान पर बरसे मनोहर परिकर कहा देश के खिलाफ बोलने वालों को पाठ पड़ाई आमिर ने पिछले साल नौंबर में दिया था बयान सुधी अरब में भुख से बेहाल दस हजार से ज्यादा भारतिय मदद के लिए आ गया इस उश्मा स्वाराज ट्वीट कर कहा सयोगी वीकेसिंग करेंगे दोरा गंगा में 4200 करोड की परियोजना पर चीन की मुहर वर्ल्ड बैंक को दी मंजूरी वारना सी सहीत चारिस्तान पर बनाए जा रहे मल्टी मोडल टर्मिनल और जैम का टेस्ट के पहले ही दिन अश्मानी की फिरकी में फसी वेस्ट इंडीज बावन रंदे का जटके पाच विकेट एक सुच्छानमे रनों पर सिम्टी वेस्ट इंडीज और अब देखते हैं आज की पांच बड़ी खबरे रियो ओलम्पिक में शामिल हो रहे भारते खिलाड़ों की ओसला फुजाई के लिए दिल्ली में रन फोर रियो का युजर हो रहा है जहां मेजर ध्यांचंद नेशनल स्टेडियम पर प्रदान मंतरी ने कहा कि टोक्यों में 2020 में होने वाले उलम्पिक की तयारी में अभी से जुट जाएं और उस उलम्पिक में कम से कम दोसों से खिलाड़ी भेजने का संकल पले पीम ने इस दोड को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया पीम मोदी ने कहा कि उलम्पिक में भारते खिलाड़ियों को भारते खाना उपलब्द कराने के लिए हमने विशेश बजट रखा खिलाड़ी दियों के मोसम उपर स्थितियों में तालमेल बिठा ले इसके लिए हमने उन्हें 15 दिन पहले वहां भेजे हर खिलाड़ी को उनकी पसंद का ट्रेनर दिलवाया और एक एक खिलाड़ी पर 30 लाग से लेका 1.5 करोड रुपए तक खर्च किये पहली बार सरकार ने उलम्पिक का बजट सवा सो करोड रुपए तक पहुचा दिया जी ट्वंटी शिकर सम्मेलन में शामिल होने के लिए सितंबर में चीन जा रहे है प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी यहां चीनी राष्ट पती शी जिन पिंग और अमेरिका की राष्ट पती बराक ओबामा से दिर्पक्षे वारता कर सकते हैं दोनु ने ताउ के साथ वारता के दोरान पीम मोदी एनस जी में भारत को शामिल करने को लेकर बात हो सकती है और विदेश राज्य मंत्री वीके सिंग इस मुद्यों को सुलजाने के लिए सौधी अरब जाएंगे सुष्मा ने ट्वीट किया सौधी अरब और कुवेत में बड़े संख्या में भारती अपनी नोकरिया गवा चुके हैं लियोकताओं ने वेतन नहीं दिये और अपने कार खाने बंद कर दिये सुष्मा ने ये बात एक व्यक्ति द्वारा किये गई ट्वीट के जवाब में कही है उस व्यक्ति ने कहा कि एक अजार से ज्यादा बेरोजगार भारती तीन दिनों से सौधी के जेद्दा में भूके हैं विदेश मंत्रे ने कहा हमने सौधी अरब स्तित भारती दुताबास से कहा है कि जेद्दा में भूके भारतियों को खाना मुहया कराए जाए सुश्मा ने कहा मेरे सहयोगी जनरल वीके सिंग इस तरह के सभी मामले सुलचाने के लिए सौधी अरब पहुच रहे हैं सुश्मा ने ये भी कहा कि कुवेट किस्तिती नियंतरन लाया कह लेकिन सौधी अरब किस्तिती काफी खराब है रक्षा मंत्री मनुहर परिकर ने आमिर खान के देश छोड़ने वाले अहिशय शुनता के बयान को लेकर निशाना साधा है परिकर ने खान का नाम लिए बगएर कहा एक अभीनेता ने कहा है कि उनकी पतनी भारत से बाहर जाना चाहती है ये दंबपूर्ण बयान है यदि मैं गरीब हूँ और मेरा घर छोड़ता है तो तब भी मैं अपने घर से प्यार करूँगा और हमेशे उसे बंगला बनाने का सपना देखूँगा बता दे कि पिछले साल नवंबर में आमे ने ये कहते होई ऐसा इशुनता के कथित बढ़ते माहुर पर सुर में सुर मिलाये था कि वे ऐसी बढ़ती गटनाओं से इस्तबद है उनकी पतनी किरनराव ने सुजाओ तक दिया था कि देश छोड़ दे जैन्यू में देश विरोधी नारेबाजी की कथित गटना का परुख्ष रूप से जिक्र करते होई परिकर ने कहा कैसे कुछ लोगों को देश के विरोध में बोलने का सहस हो जाता है ऐसे लोग जो लोग देश के खिलाफ बोलते हैं उन्हें देश के लोगों द्वारा पार्ट पड़ाने की जरूरत है गंगा में 4,200 करण रुपे की बहुपरतिशिक्त जल परिवहन पर योजना पर चीन ने अपनी अनापत्ति दे दी वल्ड बैंक की ओर से इसके लिए चीन के वितमंत्राले को पत्र बेजा था चीन के इंटरनेशनल फाइनिंशियल इंस्टिूशन डिविजन एक के यंग युआनी जी ए ने वल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर को संबोधित पत्र लिखकर योजना पर किसी प्रकार की आपत्ति ने होने की बात कही है जल परिवेन परियोजना के लिए विशु बैंक के ने बंगलादेश और नेपाल से बियन उसी मांग की है गंगा मेलाबाद से हल्दिया तक 1620 किलोमीटर जलमाग विक्सित किया जा रहा है इस योजना की फंडिंग वल्ड बैंक रहा है वारना सी सहीति चारिस्तानों प्रेमल्टी मॉडल टर्मिनल बनाए जा रहे हैं अफट अफट नज़ा डालते हैं गुछ और बड़ी खबरों पार ठाने पुलिस ने करोडो रुपे की एफेडरीन रैकेट के मामले में पूर फिल्म अबिनेत्री मम्ता कुलकर्णी के गुजरात, मुंबई और आसपास के इलाख्यों में स्तित कम से कम आठ बैंक खातों पर रोक लगा दी है इन खातों में 90 लाख रुपे से दिक की राष्टी जमा है अंतराष्ट्रिय मादक पडात सरगना और उसके सयोकी विख्की गोस्वामी से जुड़े मामले में मम्ता को पहले ही मुख्या अरोपी बनाया गया है एक वर्ष्ट पुलिस अधिकारी के नुसार इस मामले की जाच के हिस्से के तोर पर सभी आठ बैंक खातों को फ्लीज कर दिया गया है क्योंकि ऐसा संदे है क्यूंकि पोपर्टी और बैंक खातों से ड्रग रैकेट को मदद मिली थी भारते क्रिकेट टीम ने सभीना पार्ट मैदान पर जारी पहले दिन शनिवार का खेल खत्म होने तक मेजवान वेस्ट इंडिज पर अपने पकड़ मजबूत कर ली है वेस्ट इंडिज की पहली पार 196 रनों पर समेटने के बाद धरत ने स्टंप्स तक एक विकेट के नुकसान पर 126 रन बना लिये हैं नै खेल खतम होने तक लोकेश राहूल कि चेतर और चेतेशर पुजारा 18 रनों पर नाबाद लोटे भारत ने शिकर धवन के रूप में एक विकेट गवाया है धवन और राहूल ने पहले विकेट के लिए 87 रनों की साज़ेदारी की ये साज़ेदारी 19.3 ओवरोगी रही धवन को राश्टन चेस ने आउट किया धवन ने अपनी 52 गेंदों की पारी में 5 चोके लगाई भारत पहली पारी की तुलना में 70 रन फीचे है लेकिन इसके बाउजूद इसके पहले दिन के खेल के आधार पर उसने मेजवान टीम पर अपनी पकड मजबूत कर ली है दिल्ली के इंद्रगांदी इंटरनेशनल एरपोर्ट पर दो सांसदों के बीच हाता पाई होने के ख़बर सामने आई है आरोप है कि AIA DM के सांसद शशी कला पुस्पा ने DM के के सांसद तिरूची शिवा को सरयां थपड मा दिया बताया जा रहा है कि DM के सांसद नेता मिलनाडू की CM जहललिता के खिलाफ कुछ कमेंट किया था जिसके बाद शशी कला ने थपड जड़ दिया जिसके बाद एरपोर्ट में मौझूद CISF के जवानों ने दोनों को अलग किया इस हादसे के बाद सांसद शशी कला पुश्पा ने कहा मैं मा के खिलाफ कुछ नहीं सुन सकती तिरूची शिवा ने हमारी नेता पर कमेंट किया था वही DM के सांसद तिरूची शिवा का रोपैकी सबसे पहले शशी कला ने उनके खिलाफ कमेंट किया जब उसका जवाब दिया तो उसने सरयां थपड मार दिया कश्मीर घाटी में हिजबुल मुजाइदिन के कमांडर और पोस्टर बोई बुर्वानवानी के एंकाउंटर पर अब राज्य की सत्ता में शामिल बीजेपी ने अपने सहयोगी पार्टी पीडिपी के सुर में सुर मिला कर बात कही है राज्य के उपमुख्यमंत्री डॉक्टर निर्मल सिंग ने कट्रा में कहा कि बुर्वानवानी का एंकाउंटर एक्सिडेंटल था सरकार को इस एंकाउंटर में बुर्वानवानी के फसे होनी की खवर नहीं थी डॉक्टर निर्मल सिंग ने कहा कि अगर पहले से सरकार के पास बुरहान वानी के कोकर नाग एंकाउंटर की ख़बर होती तो सुरक्षा एजनसी और पुलिस प्रिकोशन लेती जमू कश्मीर में आतंकियों की खिलाफ जारी उप्रेशनों का तरीका एक ही होता है और अगर कोई आतंकि सरेंडर नहीं करता तो उनसे निपटने का तरीका ऐसा ही होता है गोरतलावेकिस से पहले जो मुकश्मेरी मुख्यमंत्री में अभुबा मुफ्ती ने शिरी नगर में पीडेपी के फाउंडेशन डे पर कहा था कि सरकार उस रुक्षा एजनसी को एंकाउटर में बुरहान वानी के फस्से होने की ख़बर नहीं थी और अगर ऐसा होता तो सरकार चांस ले सकती थी यूपी में चुनाव से पहले देश के दो बड़े दलित नेताओ के वीच जुवानी जंग छिट गई है पहले महराश्टर के बड़े दलित नेता और केंदर सरकार में राज्यमंत्री रामदास अठावले ने अमबेडकर के नाम पर मायावती पर केवल राजनीती करने का अरोप लगाया अठावले ने कहा कि मायावती बाबा साहब अम्बेड करके नाम पर राजनीती तो करती है लेकिन उनके आदर्शों को नहीं मानती वही अठावले के इस बयान में मायावती ने पलटवार करते हुए कहा कि अठावले बीजेपी की गुलामी में बाबा साहब के मूवमेंट को आगात पहुचा रहे है मायावती के बोध धरम अपनाने की अठावले की सला पर भी कहा कि जब समाज जागरूप हो जाएगा तब कांशी राम की इच्छा के मुताबिक करोडों लोगों के साथ बोध धरम अपनाऊंगी और ये इतिहासि घटना होगी बीजेपी के परदेश अध्यक्ष केशो परसाथ मोरिया नेशनीवार को मुरादाबाद में मुख्य मंत्री अखिलेश यादव को सूबे का सबसे विफल सीम बताते हो इनके स्टिफे की मांग की है उन्होंने कहा कि आज पूरे परदेश में सपानेता पबलिक की जमीनों पर कब जाकर रहे हैं और उन्हें मुख्य मंत्री का खुला संग्डक्षन हासिल है महापोरुप चुनों में जनसभा को संबोधित करने मुरादा बात पहुचे केशो पर साथ मोरिया ने प्रेस वारता में कहा कि अखिलेश देश के सबसे बड़े दिक धोके बाज सीम है उन्होंने बेरोजगारों, किसानों, व्यापारियों समेट समाच के हर वर्ग को धोका दिया है बोले परदेश में चारों और गुंडाराज और भैका माहोल है देश के अलग-अलग हुस्सों में भारी वारिशे से तबाई के खबरे लगातार आ रही है ओडिशा में शनिवार को अकाशिये विजली गिरने से अलग-अलग हिलाकों में कम से कम 27 लोगों की मौत हो गई जिसमें तीन दर्जन से अधिक लोग भायल होए है सबसे ज्यादा नुकसान भद्रक जिले में हुआ है यहां आठ लोगों के मौत बिजली गिरने से हुई मुख्या मंत्री नवीन पटनाएक ने बारिश और बिजली गिरने से लोगों के मौत पर दुख जताया है उन्होंने दिकारियों को प्रभावित लोगों के परिवारों को मदद पहुचानी का निर्देश दिया है खबरों के सफर में फलहाल इतना ही दिश दुनिया के पलपल की खबरों को हम आप तक पहुँचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मुबाइल फून के मादियम से ताजातरीन खबरों के लिए जुड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार